दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि Apisto.in पर हम क्विज़ किस प्रकार बना सकते हैं और इसके क्या-क्या फीचर्स हैं। तो चलिए हम गूगल में हम सबसे पहले क्या करेंगे, Apisto.in जो ऊपर लिखा है A P I S T O dot in search करेंगे या एपिस्टो लर्निंग लिखेंगे, तब भी वेबसाइट जो है आपको फर्स्ट पेज पे पहले नंबर पर दिखाई देगी। उसके बाद आपने उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का जो पेज है वो दिखाई देगा। उस पर आपने लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपकी जो एम्प्लॉय की जो ईमेल आईडी है वो आपकी लॉगिन आईडी है और जो आपका फ़ोन नंबर है वो आपका पासवर्ड है। उसके बाद आप लॉगिन करने के बाद आप इसको चेंज कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम आपकी जो है पासवर्ड जो है आपका वो आपका मोबाइल नंबर जो आपने दिया है वही है। अब चलिए हम इसको लॉगिन कर लेते हैं। मैंने लॉगिन किया हुआ है ताकि बार-बार ना करना पड़े, तो ये मैं खोल लेता हूँ। ये एक आईडी, एम्प्लॉय आईडी है जहाँ पर हम अपना स्कूल का जो पूरा काम है इसमें, ये देखिए पूरा इसमें एक बहुत अच्छा इंटरफेस है। लेकिन आज का हमारा टॉपिक है क्विज़ बनाना। तो जब हम यहाँ पर जो मेनू पर क्लिक करेंगे तो हमें इस तरीके से ऑनलाइन एग्ज़ाम का जो है ये दिखाई देगा। उस पर क्लिक करेंगे तो एमसीक्यू, एमसीक्यू में आप क्विज़ बना सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। इसके कई फीचर हैं। वैसे तो एक पूरा डिजिटल स्कूल है, कोई भी स्कूल जो है अपना डिजिटल स्कूल इसमें बना सकता है फ्री में। चलिए अब हम देखते हैं क्विज़ कैसे बनाएंगे। उसके बाद आपका ये पेज, उसके बाद क्रिएट पर क्लिक करेंगे। क्रिएट पर हम पहले क्लास सेलेक्ट करेंगे। मान लीजिए ट्वेल्थ का है, सब्जेक्ट कोई भी जो भी आप बनाएंगे, फॉर एग्जांपल हम कोई भी सब्जेक्ट ले लेते हैं, इंग्लिश कोर, टाइटल, उसके बाद डिस्क्रिप्शन में जो भी आप लिखना चाहें, और जो स्कूल के लिए हम ए ही लिखेंगे क्योंकि बाद में जब शेयर करेंगे उस टाइम लिखा जा सकता है जो भी इसमें लिखेंगे। सबमिट, सबमिट करने के बाद ये पहला जो है पार्ट क्विज़ का हुआ। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या है, ऐड क्वेश्चन, इसको एडिट किया जा सकता है यहाँ से, वो बाद की बात है। यहाँ पर हम लिखेंगे क्वेश्चन, लिखेंगे जो भी क्वेश्चन है। मान लीजिए आपने कोई भी क्वेश्चन है तो आप वो लिखोगे, जैसे करेक्ट स्पेलिंग लिखनी है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड अगर आपके पास इमेज है तो इमेज भी लगा सकते हैं। मोस्टली ये इमेज यूज़ होगा साइंस और क्विज में, क्योंकि वहाँ पर कई बार मैथ के जो साइंस हैं या साइन साइंस के जो आपके सिंबल्स हैं वो लिखने में प्रॉब्लम आती है, तो आप उस क्वेश्चन की इमेज भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर हम लिखेंगे मान लीजिए ग्रेप्स ग्रेप्स, इस तरीके से हम इसमें हम एक सही लिखेंगे और तीन गलत होंगे, तो हम उसी तरीके से इसको लिखते हैं। और तो ऑप्शन हमारा वन है तो वन रख लेंगे, अगर टू है तो हम टू पे करेंगे, थ्री है तो थ्री पे करेंगे। तो चलिए हमारा वन ही है और कितने नंबर का है, अगर वन का है तो ये ऑलरेडी इसके अंदर लिखा हुआ है। अगर आपने पर क्वेश्चन ज़्यादा करना है तो आप इसको ज़्यादा कर सकते हैं, टू कर सकते हैं, थ्री, जो भी। और आपने ये एक क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, इसको सबमिट कर देना। सबमिट का मतलब कि क्वेश्चन ऐड हो गया। ये देखिए नीचे ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। ये जो नीचे लिखा share and save and share, ये नहीं क्लिक करना है, क्योंकि ये होने के बाद क्विज कंप्लीट हो जाएगी, फिर आप इसमें क्वेश्चन ऐड नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से आपने इसमें क्वेश्चन ऐड करते रहना है और यहाँ सबमिट दबाते रहना है। फॉर कई बार क्या होगा कि आपने चार या पांच क्वेश्चन बनाए हैं, उसके बाद आपको बीच में कोई काम आ गया तो आप इसको वहीं छोड़ दें या लॉग आउट भी कर देंगे, तब भी आपके क्वेश्चन सेव हैं। ये ना दबाएं, सेव एंड शेयर मत दबाएं, क्योंकि इसके बाद फिर क्विज़ एडिट नहीं होगी, ना इसमें कोई क्वेश्चन ऐड होगा। क्वेश्चन को आप एडिट कर सकते हैं बस। जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें आपको लगा कि कोई मिस्टेक है, ठीक करना है, तो आप उसको एडिट कर लें या डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने इसमें क्विज़ बनानी है, हर एक लेसन की, हर एक टॉपिक की और हर एक लेसन की। इसमें जनरल क्विज़ भी होंगी, जनरल नॉलेज की क्विज़ भी होंगी, मेंटल एबिलिटी की भी क्विज़ होंगी। तो अलग-अलग तरीके की क्विज़ होंगी। जिस तरीके का आपको टास्क दिया जाए उसी तरीके से आपने क्विज़ को इसमें कंप्लीट करना है। उसके बाद आपने और भी बहुत सारी इसकी क्वालिटीज़ हैं, जैसे क्विज़ की सेटिंग है, मान लीजिए इसी क्विज़ को आपने सेट करना है, कैसे शेड्यूल करना है, कब स्टार्ट होगी, कब बंद होगी, कितने रिस्पॉन्स कर सकता है एक आदमी, रिज़ल्ट करना है नहीं करना, आंसर रिज़ल्ट के साथ शो करने हैं नहीं करने हैं, सर्टिफिकेट अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट आप देना है नहीं देना है, ये नीचे कुछ दो आपने टेम्पलेट है। इसके अलावा अगर आप इसमें और ऐड करना चाहते हैं तो इसमें और सर्टिफिकेट्स को भी ऐड किया जा सकता है। तो इस तरीके से एक बहुत ही अच्छा जो है फीचर है इसके क्विज़ को लेकर। और फी पिक्चर्स भी इसमें लगा सकते हैं। नया क्विज़ बनाना हो फिर दोबारा हम क्रिएट करेंगे और दोबारा नया क्विज़ बनाकर, हाँ शेयर कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। व्यू पर क्लिक करेंगे, जो पहले बनी हुई है, जैसे ये एक बनी हुई है, ये ये देखिए, अब मान लीजिए हमने एक ही क्वेश्चन बनाया था और उसके बाद अब हम उसी क्विज में दोबारा नए क्वेश्चन ऐड करने हैं। तो यहाँ पर ये क्विज थी, ये ये आज की डेट है चार नवंबर। अब हम यहाँ पर जो तीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे, ऐड और व्यू क्वेश्चन। डिलीट कर दिया तो डिलीट हो जाएगी क्विज। हम हम करेंगे ऐड और व्यू क्वेश्चन। ये देखिए, ये वही क्विज जो है हमारी ओपन हो गई। इस पे आप अब नया क्वेश्चन आप इसमें ऐड करते रहें। जब भी आप इसको छोड़ देंगे आप इसको दोबारा फिर इसी तरीके से इसको ओपन करें। तो चलिए हम जो पहले क्विज शेयर शेयर की हुई है उसका हम देखते हैं कि किस प्रकार इसमें आप उन क्विज के रिजल्ट्स देख सकते हैं। अभी आ, सेटिंग में और भी कई चीज़ें हैं। ये देखिए, ये क्विज शेयर की थी छब्बीस नौ को, ये अभी टेस्टिंग के दौरान की होगी। तो यहाँ पर ये आया हुआ है, तीन डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए, ये क्विज थी, दस क्वेश्चन है इसमें। और इसको आप जब शेयर कर सकते हैं, कॉपी लिंक कर सकते हैं फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ भी करना है। और इसमें सेवेंटी सेवन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। जब हम सेवेंटी सेवन पर क्लिक करेंगे तो वो सेवेंटी सेवन लोगों के इंडिविजुअली जो मार्क्स आए हैं वो भी इसमें शो हो जाएंगे, किस के कितने कितने क्वेश्चन ठीक हैं, कौन सा गलत है, कौन सा ठीक है, वो सभी तरह की इसमें शो हो जाती है। ये देखिए, शिवानी है कोई। तो इस तरीके से सभी क्वेश्चन इसमें हो सकते हैं, आप इसमें इसी तरीके से कर सकते हैं। तो ये था क्विज़ का आज का हमारा टॉपिक। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।